हे व्हाट्सअप, नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को मेरा नमस्कार। आप सब कैसे हैं? आज हम लोग कवर करने जा रहे हैं अपनी टीजीटी पनेशिया की क्लास नंबर 82, ठीक है ना। इससे पहले हम लोग काफ़ी सारे क्वेश्चंस को कर चुके हैं और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे फ्रॉम the 514, 514 number से आज अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे। सुनते चलना बेटा, ठीक है, ध्यान से। देखो बेटा, कह रहे हैं जो मैमरी ग्लैंड्स हैं अगर विदाउट टीट्स हैं तो वो प्रोटोथीरिया में आते हैं। Mammary glands without teats are considered under Prototheria. ये प्रश्न जो सेकंड नंबर पे है, 515 नंबर पे, ये प्रश्न शायद 2009 में पूछा गया है कि formation of primitive streak in the chick embryo ये कब होता है। आपको बोलना है ये फर्स्ट सिम्टम है, फर्स्ट साइन है गैस्ट्रुलेशन का। किसका साइन है? गैस्ट्रुलेशन का, ठीक है। At high altitude RBC of human increases in number, बिल्कुल सही बात है। जैसे जो ऊंचाई पर रहते हैं तो ऊंचाई पर रहने के कारण यहाँ ऑक्सीजन मिल नहीं पाती क्योंकि पेड़ पौधे तो नीचे हैं और ये आप ऊंचाई पर रह रहे हैं, मतलब जहाँ बर्फीले क्षेत्र हैं इस तरह से, जैसे हिमालय हो गया, सिक्किम, गंगटोक, नेपाल, इस तरह के एरियाज़ में ऑक्सीजन कम है, तो ऑक्सीजन कम होने के कारण उनकी आरबीसी अपनी संख्या खुद बढ़ा लेती है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को कैरी कर सके। आई बात समझ में? देखो दोनों बातें, अगर ऑक्सीजन ज़्यादा होगी तो आरबीसी की आरबीसी की नंबर कॉमन रहेगी, लेकिन अगर ये कंडीशन आ जाए कि ऑक्सीजन का लेवल कम है तो आरबीसी अपने आप को खुद बढ़ाकर ऊंचा कर लेती, और इसी कारण से ही पर्वतों पर या पहाड़ों पर पाए जाने वाले लोग ज़्यादा रोजी चीक्स वाले होते हैं, गुलाबी गुलाबी गाल होते हैं उनके। जैसे हिमाचल प्रदेश के लोगों को आप देखिए या नेपाली लोगों को देखिए, इवन आप नेपाल की लड़कियों को देखिए तो उनकी स्किन इतनी ग्लो करती है और ऐसा लगता है एजिंग है ही नहीं, बुढ़ापा है ही नहीं बिल्कुल, ठीक है ना। तो यही रीज़न होता है। चलो भाई, <clears throat> एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल्स की अगर हम बात करते हैं, एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल अगर पूछा जाए तो स्क्वैमस एपिथेलियम होता है। हिपेरिन का निर्माण लीवर करता है। आपको पता है कि फिशेस का करेक्टरिस्टिक फीचर होता है वेनस हार्ट और गिल्स। गिल्स तो फिर भी एक बार नेग्लेक्ट कर सकते हो, लेकिन वेनस हार्ट बहुत अच्छे से आपको याद करना है। प्रश्न संख्या 519 कि characteristic feature of fishes is venous heart, ठीक है। आगे बढ़ो बेटा। एक्सक्रीशन इन अमीबा, ये बड़ा छोटा सा और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं पता है बेटा, देखो यहाँ पहले हम आपको थोड़ा सा साफ कर दें तब क्लियर हो। ये देखो, excretion in amoeba occurs through plasma lemma या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कह दो, ठीक, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू होता है एक्सक्रीशन। लेकिन कुछ लोग इसमें पता है क्या लगा के चले आते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, ये गलती करके चले आते हैं। और ये गलती हमने भी जब हम all India pre veterinary test देने गए थे तब हम करके आए थे, इसलिए हम आपको बता रहे हैं 2009 की बात है ये।
ठीक है ना। तो हमने सोचा कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जब पानी निकालती है, एक्स्ट्रा पानी होता है जो उसके बॉडी में वो निकालती है, तो फिर ये भी निकालती होगी, तो हम ये लगा के चले आए, क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन बड़ा कॉमन लग रहा था, तो वो गलती हो गई एक नंबर से। तो आई बात समझ में। तो करेक्टरिस्टिक फी, सॉरी कहाँ चला गया, तो अगर एक्सक्रीशन की बात पूछी जाए अमीबा के तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन आंसर जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे आओ बेटा कि साइटोक्रोम जो पाए जाते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, क्रिस्टी में पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के। सब पता है आपको, कोई इसमें टेंशन वाली बात नहीं है। मैमेलियन किडनी कैसी होती है, मेटानेफ्रिक। मैमेलियन किडनी कैसी होती है बेटा, मेटानेफ्रिक। मैमेलियन किडनी कैसी होती है, मेटानेफ्रिक। बहुत ध्यान से सुनना, जो हर्मिट क्रैब होता है और सी एनीमोन होता है, इसको देखना बेटा, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, बहुत अच्छा वीडियो है, बहुत अच्छा लगेगा देख के। उसका रिलेशनशिप क्या कहलाता है, कॉमेंसेलिज्म। क्या कहलाता है, commensalism. The relationship between hermit crab and sea anemone is known as commensalism. ठीक, आई बात समझ में। प्रश्न संख्या 524, सुनते चलना बेटा। इससे पहले हम लोगों ने जो पहली वाली स्लाइड थी तो उसमें पढ़ा था बेटा डीडीटी, वो मलेरिया के इरेडिकेशन प्रोग्राम में यूज होता था। आज हम दूसरी चीज लेके आए, आज क्या लेके आए, two four D. What is two four D? Two four D is two comma four diphenoxy acetic acid, that is weedicide. आई बात समझ में। उसको आप कंसीडर कर सकते हो, डीडीटी को आप कंसीडर कर सकते हो इंसेक्टिसाइड में, लेकिन टू फोर डी क्या है राजा बेटा, वीडीसाइड। जैसे ये आपका मेन प्लांट था और ये साइड में लग गया तो ये टू फोर डी छिड़क दिया तो ये खत्म हो गया, ये अपना प्रॉपर ग्रोथ करेगा। आई बात समझ में, क्योंकि ये कंपटीशन क्रिएट कर देते हैं, इसके लिए इसका भोजन पानी ये ले लेते हैं। और वैसे भी जो वाइल्ड स्पीशीज होती है वो ज़्यादा ताकतवर होती है, पता ही आपको, ठीक है। चलो राजा बेटा आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है कि अर्गट किससे निकाला जाता है, आप बोलोगे क्लेविसेप्स परप्यूरिया से निकाला जाता है। अर्गट किससे निकाला जाता है बेटा, क्लेविसेप्स परप्यूरिया, क्लेविसेप्स परप्यूरिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा, बी डीएनए की बात करो, anti parallel right handed, most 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 important question है। मॉलिक्यूलर थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस वाले चैप्टर में एनसीईआरटी में पूछा गया था कि बी डीएनए जो होता है उसका जो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं बेटा, कौन सा एंटी पैरेलल है, कौन सा पैरेलल है, कौन सा राइट हैंडेड है, B DNA, C DNA, Z DNA, DNA भी तीन चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। और आज की स्लाइड का ये हमने प्रश्न रख दिया आपके, आपको बताने के लिए कि 527 नंबर पे, और लिख, एक तो इतनी खुशी थी, खुशी के मारे गलत लिख दिया होगा C H O N D R I O S O M E, chondriosome. H ना भी लगाओ तो भी चलेगा, कोई लोग एच लगाते हैं, कोई लोग नहीं, कुछ किताबें लगाती हैं, कुछ नहीं लगाती। तो कॉन्ड्रियोसोम किसे कहते हैं सबको पता है, लेकिन ये नया शब्द है, मतलब घुमा फिरा के पूछा जाता है तो इसके विषय में बात की जाती है कभी-कभी। तो आज का जो शब्द है वो है कॉन्ड्रियोसोम। इसके विषय में हमको वीडियो के लास्ट में उत्तर में कमेंट सेक्शन में उत्तर जरूर दीजिएगा। इसके पहले वाली जो वीडियो है 81, उसमें लोगों ने आंसर नहीं दिया। गंदी बात है, आपको आंसर हर वीडियो में देना ही चाहिए। आपको नहीं देना आप मत दो। आप मुझसे ये तो नहीं कह पाओगे कम से कम कि सर <clears throat> आपने तो कहा था इससे 50 क्वेश्चन फंसेंगे, जब नहीं फंसेंगे तो आप हमसे बोल भी नहीं पाओगे, क्योंकि हम तो चाहते हैं आपसे मेहनत कराएँ, लेकिन आप नहीं मेहनत करना चाहते तो मत करो, कोई बात नहीं, ठीक है ना। चलो भाई, तो कॉन्ड्रियोसोम के बारे में आप समझे कि नहीं? ये कॉन्ड्रियोसोम के विषय में आप हमको वीडियो के स्लाइड में लास्ट में बताइएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। Cell wall of both bacteria and cyanobacteria contains muramic acid. Cell wall किसकी, चाहे बैक्टीरिया की हो बेटा या साइनोबैक्टीरिया की, दोनों में म्यूरेमिक एसिड पाया जाता है। क्या पाया जाता है भैया? Muramic acid. The highest degree of genetic variability, ध्यान देना बेटा मेरी बात को, ये हमने एक दो एक स्लाइड पहले भी बताया था। The highest degree of genetic variability हमने याद करो आपको बताया था कि जब हाइब्रिडाइजेशन कराओगे या रिकॉम्बिनेशन कराओगे या थोड़ी बहुत जेनेटिक इंजीनियरिंग करोगे तो थोड़ा बहुत वेरिएशन कर पाओगे, लेकिन अगर आपको ग्रेटेस्ट जेनेटिक वेरिएबिलिटी चाहिए तो बेटा एक ही चीज है जो हमने पहले भी बताई थी, आज फिर बता रहे हैं, म्यूटेशन। और म्यूटेशन एक चीज ये भी जान लेना, सडन होता है। आप ये मत सोचो कि 3 जनरेशन में आपको दिखेगा, 2 में दिखेगा, हाँ 10 में कभी नहीं दिखेगा, 11वें में अचानक से दिखेगा आपको। तो mutation is the sudden phenomena, recombination sudden नहीं है बेटा, ग्रेजुअल फिनोमिना है, धीमे धीमे आपको चेंजेस दिखेंगे। ठीक, आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। Growth of pollen tube toward the embryo sac is chemotaxis, बिल्कुल सही, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत पूछा जाने वाला प्रश्न है। क्वेश्चन पूछा जाता है जो पॉलन ट्यूब है <clears throat> वो एम्ब्रियो सैक की तरफ बढ़ती है तो कैसे? This all is chemical talk. Chemical talk जानते हो क्या करते हैं? पौधे खुद करते हैं। आपको एक बात बताते हैं बहुत छोटी सी, आपने कभी नहीं महसूस किया होगा, हम आपको बताते हैं और ये आप इस चीज़ को सुनना ज़रा, समझना बहुत ध्यान से। कभी आप <clears throat> कभी आप क्या करिए कि आप किसी, अ, गार्डनर से या गार्डन से, गार्डनर से मतलब मेरा ये था किसी माली से, अ, बगिया से, बगीचे से कोई फ्लावर लेके आइए, पूरा मतलब प्लांट लेके आइएगा, मतलब केवल फ्लावर नहीं, कोई प्लांट लेके आइएगा और उसके बाद उस पौधे को अपने घर में रखिएगा लाके, तो आप देखिएगा 20 दिन तक वो ग्रोथ ही नहीं शो करता। पता है ऐसा क्यों? कोई पौधा आप नया लेके आइए माली के पास से, बगिया से, बगीचे से, तो कम से कम गिरी से गिरी हालत में 10 दिन वो बिल्कुल सन्नाटा मार के बैठा रहेगा, कोई ग्रोथ नहीं दिखाएगा, एक पत्ती तक नहीं निकालेगा। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो पचास हजार पौधों के बीच में था। बगिया में तो बहुत सारे पौधे होते हैं, घास फूस दुनिया भर के पौधे, हर तरह का पौधा, उससे उसकी क्या होती थी? केमिकल टॉक।
आई बात समझ में? उससे उसकी क्या होती थी? केमिकल टॉक। और आप उसको अचानक से अपने घर पे ले आए और ऐसी जगह रख दिया, या इंडोर प्लांट समझ के कहीं ऐसी जगह रख दिया, ये आपका कमरा था, आपने यहाँ कोने पे धर दिया, भाई साहब यहाँ कुछ भी नहीं रखा, यहाँ फ्रिज है, अलमारी है, आपकी टीवी लगी हुई है, सोफ़ा पड़ा हुआ है, यहाँ वो अकेले खड़ा हुआ है, तो उसकी ग्रोथ शून्य हो जाएगी पंद्रह से बीस दिन। फिर वो धीरे धीरे उन चीज़ों को मैनेज करता है और अपने आसपास के माहौल में एकोमोडेट करता है, एडेप्टेशन करता है, फिर वो ग्रोथ दिखाता है अगर उसका मन करेगा। वरना वो जो डेढ़ सौ रुपये का आप प्लांट लेके आए थे ये कह के कि सर ये तो ऑक्सीजन प्लांट है, ये कमरों के अंदर रखा जाता है, हम तो अंदर रखें, ये मर क्यों गया, यही रीज़न होता है। ये शायद ही आपको कोई कभी जीवन में बता पाएगा। आप देखना ऑक्सीजन प्लांट जो होते हैं, आप डेढ़ डेढ़ सौ रुपये, सौ सौ रुपये के हम भी कई बार लाए, तो उनके मरने का यही कारण होता है, ख़त्म हो जाते हैं वो जल्दी जल्दी, दो चार दो चार महीने तो वैसे रहते हैं, उसके बाद वो मर जाते हैं। तो उसका यही रीज़न होता है क्योंकि ये वाइल्ड स्पीसीज नहीं है, वो दस पौधों के बीच में खड़ा था, उनसे उनकी केमिकल टॉक होती थी, वो उसको एनवायरनमेंट पसंद था। आपके वहाँ, आपके बेडरूम में, आपके लिविंग रूम में उसको रख दिया, वो धीमे धीमे वहाँ पर मर जाता है, एकोमोडेट या एडेप्टेशन नहीं कर पाता। आप सोचते हो सर हम तो खाद भी डालते हैं पौधे में, धूप में भी बीच बीच में रखते रहते हैं, पानी भी डालते हैं प्रॉपर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, फिर भी ये क्यों ऐसा होता है? तो यही रीज़न है। This is called chemotaxis. आप समझ गए ना? तो कीमोटैक्सिस का मतलब होता है जो पॉलन ट्यूब है, जैसे ये है पॉलन ट्यूब, ये एम्ब्रियो सैक, तो ये, ये यहाँ से केमिकल टॉक होती है, ये धीरे धीरे ग्रोथ करता जाएगा, ऐसे ऐसे बढ़ते बढ़ते ये आ गया। आई बात समझ में? चलो अच्छा, तो हेट्रोफिली किसमें पाई जाती है? लिम्नोफिला में। Heterophylly is found in Limnophila. Heterophylly किसमें पाई जाती है राजा बेटा? लिम्नोफिला में। Hormogonia most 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 important topic is hormogonia. Hormogonia, heterophylly, zooepsis, heterocyst, ये क्वेश्चन बड़े पूछे जाने वाले प्रश्न है। हॉर्मोगोनिया वेजिटेटिव रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर हैं, किसमें पाए जाते हैं? ऑसिलेटोरिया में। हॉर्मोगोनिया वेजिटेटिव रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं, ये किसमें पाए जाते हैं राजा बेटा? These are found in Oscillatoria. अब आ जाओ कि जो पेनिसिलियम नोटेटम से हम लोग औषधि बनाते हैं, ठीक है ना, या पेनिसिलियम नोटेटम भी बोलते हैं और क्राइसोजेनम भी है, ठीक है, दोनों चलता है। जिब्रेला फ्यूजिकोराई भी, ती, तीनों चलता है बल्कि। तो पेनिसिलियम किस क्लास में आता है? एस्कोमाइसीट्स की क्लास में आता है। किस क्लास में आता है राजा बेटा? एस्कोमाइसीट्स की क्लास में आता है। तो भैया ये हम लोगों की आज वीडियो पाँच टोटल पाँच सौ तैंतीस क्वेश्चन हम लोगों ने कर डाले और हम लोगों की 82 नंबर की वीडियो ये पूरी की पूरी कंपाइल कंपाइल हो गई। आज एक बच्चे ने हमको अपनी पूरी वीडियो बना के भेजा है और ज़ूफ़ी नाम है उनका, ज़ूफ़ी जी, उन्होंने अपनी पूरी वीडियो बना के भेजी कि सर आपने आज तक जो कुछ भी जैसा भी पढ़ाया है हमारे पास सारे नोट्स हैं, तो बड़ा अच्छा लगा। ऐसे सब लोग अपने नोट्स बना लीजिए। अगर आप फोटो कॉपी नहीं करा पा रहे हैं किसी कारण से बाहर जाके, तो आप जो भी हम बता रहे हैं उसमें संशोधन करके, लिख के, थोड़ा सा स्पेस छोड़ के, अपना ज्ञान उसमें भर के जो आपको लाइन लगी कि हमसे गलती हो गई है या हमें नहीं आती या सर ने इसको नहीं बताया लेकिन ये पूछा जाता है, तो उसको यहाँ कहीं जैसे ये जगह बनी है यहाँ पे लिख लिया, यहाँ लिख लिया, यहाँ लिख लिया, आई बात समझ में, तो उन सबको उसमें एक जगह लिखकर आप अपने पास रख सकते हो, ठीक है ना। तो बस अच्छी बात है, हम लोगों की 82 वीडियोस कंप्लीट हो गई, 18 वीडियोस और बची। Thank you so much, bye bye, love you all.